जोकर अपने हाथों से इशारा करता है और गुंडे की आखे गायब हो जाती है और वह जोर से चिल्लता है जोकर अपने हाव भाव से एक और इशारा करता है और उनकी महिला साथी को ओर्टी होने लगती है जिससे उनका बोस आग बबुला हो जाता है, जोकर उसे लेकर गायब हो जाता है इधर दोनों गुंडे अच्छानक ठीक हो जाते हैं और एक दूसरे को गले लगा कर खुशी जाहिर करते हैं उनकी महिला साथी भी एक गले के साथ अच्छा महसूस करती है उधर जोकर लड़की को आता देख अपने किताब पढ़ने की मुद्रा को बंद कर एक अजीब सा पोस बना कर खड़ा होता है लड़की उससे बातचीत शुरू करती है और उससे अपने दांस की स्टेप्स करके दिखाती है मौका पाते ही जोकर उनके बॉस को बाहर निकाल लेता है और उसके मुँसे सच उगलवाना शुरू करता है लड़की घबरा जाती है और सौरी बोलकर वहां से निकल जाती है जोकर जल्दबाजी में उससे कुछ और भी बुलवाता है लेकिन लड़की वहां से भाग जाती है जोकर भी आगे बढ़ जाता है वहां की दीवार अच्छानक काली होने लगती है जोकर दुनिया को अपने हिसाब से देखना चाहता है